क्या हाल है बच्चों? Good evening. जल्दी से बताओ क्या आप मुझे सुन पा रहे हो? अल्पना, सुनील, मयूर, मनोज, गौतम, क्या हाल है बच्चों? चलो आवाज तो ठीक है, तो शुरू करें। Happy Valley Academy में आप सभी का स्वागत है और environment and ecology current affairs Q R series lecture number one. Q R series का मतलब मैं आपको बता देता हूं, this is quick revision series है बच्चा ये। यहां आपको एक क्लास के अंदर बेहतरीन ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपको कहीं नहीं मिलेगी, ऐसा कंटेंट जो एक साथ आपको कहीं नहीं मिलेगा, उसी की वजह से इसका नाम क्यू आर सीरीज रखा गया है। और Happy Valley Academy में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? मैपिंग कंप्लीट होगा बच्चा, टेंशन मत लो, मैपिंग कंप्लीट होगा, सारी चीजें कंप्लीट होगी। मैंने आपको हमेशा ही कहा है, मैं जितना कहता हूं हमेशा उससे ज्यादा देने की मेरी आदत है, तो आप बिल्कुल यकीन रखना और आपके साथ सब कुछ वैसे ही हो रहा है। और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Happy Valley Academy Rise को आप सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, जो बच्चे नहीं किए हैं अभी तक। और उसके साथ ही साथ हमारी ऐप है Happy Valley Academy की, बच्चा प्ले स्टोर पे जाओ, गूगल प्ले स्टोर, वहां पे Happy Valley Academy search करो, उसको डाउनलोड कर लो। हमारे पेड कोर्सेज और एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के करंट अफेयर के सिक्स मंथ का कंपाइलेशन की बुकलेट, उसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री पड़ा है, यहाँ पे नोट्स वाले सेगमेंट में चले जाना, आपको मिल जाएगा। मतलब जैसे ही वो ऐप डाउनलोड करोगे उसके नोट्स वाले सेगमेंट में जाओगे, आपको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी का सिक्स मंथ का कंपाइलेशन वो पीडीएफ आपको फ्री मिल जाएगा, आपने देखा भी होगा। और ये सिक्सटी डेज का विजेता series Happy Valley Academy Warriors पे चल रहा है, ये आपको पता ही है, आज सुबह से आप देख रहे हो।
और 2025, 26 और 27 के लिए जो हमारा फाउंडेशन कोर्स है वो लॉन्च हो रहा है बच्चा एक मई से। 50% का हमने सीधा फ्लैट ऑफ दिया है, दोनों नंबर में से किसी पे भी फोन कर लेना। पहले 500 बच्चों के लिए हमने 50% ऑफ दिया है। आपको लग रहा होगा फीस कितनी है, उतनी है कि किसी की आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हमने इतनी ज़्यादा रख दी कि आपको लगे कि आपकी पॉकेट पे बर्डन पड़ रहा है, ऐसा नहीं है। जनरल स्टडीज़ एक साल की फीस तेरह हज़ार, दो साल की तेईस हज़ार, तीन साल की बत्तीस हज़ार। फिफ्टी परसेंट का सीधा डिस्काउंट है। ऑप्शनल है हमारे पास, हिस्ट्री ऑप्शनल, ज्योग्राफी ऑप्शनल, इधर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट दस हज़ार में मिल जाएगा। और जिसको जीएस और ऑप्शनल दोनों लेने हैं, ये देख लो बच्चा, ये उन्नीस हज़ार है, तीस हज़ार है और तीन साल का है थर्टी एट थाउजेंड, जिसको तीन साल के लिए ऑप्शनल और जीएस दोनों करना है। तो आ जाते हैं अपनी क्लास पे सीधा, कुछ कुछ बेहतरीन लाजवाब टॉपिक शुरू करें बच्चा। क्या हाल है आप? ओके, शुरू करें क्या? ठीक है, ये लीजिए आप यहां पे आ जाओ बच्चा। एक स्पीसीज है हमारी स्टाइगॉक्टर्स कैरलेंसिस और बेटिलिप्स कलामी। ये बड़ा डिफरेंट सी स्पीसीज है। तो ये स्पीसीज नहीं बच्चा, ये मान के चलो इस पृथ्वी की कुछ उन गिनी चुनी प्रजातियों में से है, पृथ्वी की उन गिनी चुनी प्रजातियों में से है जो आज तक जब से अर्थ पे लाइफ आई है, और आपने देखा होगा लाइफ आने के बाद हमारे अर्थ के ऊपर मास एक्सटिंक्शन हुए। मास एक्सटिंक्शन का मतलब हमारी अर्थ पे वो फेजेस आए हैं जिसमें अर्थ की लगभग एक बार के में 75% स्पीसीज समाप्त हो गई। ऐसे पांच एक्सटिंक्शन को, मतलब पृथ्वी पर ऐसे पांच बार बड़ी मात्रा में पृथ्वी पर जीवों की संख्या समाप्त हुई, ऐसे पांच मास एक्सटिंक्शन को झेलकर आज भी जिंदा रहने वाली स्पीसीज में से ये है। तो हाल ही में एक नई समुद्री टार्डिग्रेड प्रजातियों की खोज की गई है, जिसे हमने पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के सम्मान में इसका नाम हमने दिया है बेटिलिप्स कलामी। याद रखना बच्चा, जो ये नाम दिया गया है बेटिलिप्स कलामी, तो ये जो कलामी यानी कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पे हमने इसको ये नाम दिया है। तो क्या है ये? ये टार्डिग्रेड स्पीसीज है। टार्डिग्रेड स्पीसीज जो पृथ्वी पर पांच सामूहिक विलोपनों को झेल चुकी है, उसके बावजूद भी जिंदा है। तो अगर यूपीएससी कहता है हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहे बैटिलिप्स कलामी क्या है, तो एक टार्डिग्रेड स्पीसीज है ये।
तो टार्डिग्रेड्स जिन्हें आमतौर पर वाटर बियर्स या मास पिगलेट्स कहा जाता है, तो ये असाधारण रूप से बच्चा रेजिलिएंट स्पीसीज है। ये लो, जो पाँच हमारे मास एक्सटिंक्शन हो चुके हैं अर्थ पे, उनसे भी बच चुके हैं। अब इनकी खासियत देखो, ये टार्डिग्रेड्स वो स्पीसीज है जो पर्वतों की चोटियों से लेकर गहरे समुद्र और यहाँ तक कि बाह्य अंतरिक्ष में भी रह सकते हैं। जबरदस्त अडेप्टेशन है इनका, चाहे इन्हों, इन्हें माउंटेन की पीक्स पे ले जाओ, समुद्र की डेप्थ में ले जाओ या स्पेस में ले जाओ, कहीं भी ले जाओ, ये कहेंगे हम जिंदा रहेंगे। टार्डिग्रेड्स। आ गई बात समझ में? बोलो, टार्डिग्रेड्स की कहानी समझ में आई आप लोगों को? अब आपको लगा होगा सर जी ये मास एक्सटिंक्शन क्या है? ये हमने शब्द लिखा है five mass extinction. Mass extinction basically बच्चा पृथ्वी के जीवन चक्र में, हमारे अर्थ के लाइफ साइकिल के अंदर ऐसे पाँच फेजेस आए हैं जिसमें एक बार के में 75% स्पीसीज समाप्त। सपोज करो, एग्जाम्पल मैं बताता हूँ कैसे। जैसे आज सपोज करो पूरी पृथ्वी पर वन करोड़ स्पीसीज है, फॉर एग्जाम्पल, इससे ज्यादा है, मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, एक करोड़ स्पीसीज है। तो मास एक्सटिंक्शन का मतलब अगर हमारी अर्थ पे अभी मास एक्सटिंक्शन आए तो मिनिमम हमारी एक बार के में पिछहत्तर लाख स्पीसीज गायब हो जाएगी। 75 लाख स्पीसीज क्या हो जाएगी बच्चा? एक्सटिंक्ट हो जाएगी। कई बार 80% भी विलुप्त हो जाते हैं, कई बार पिचासी, यानी कि इस पृथ्वी पर हमेशा से सारे जीव नहीं रहे हैं। तो ऐसे पृथ्वी पर पाँच फेज आ चुके हैं और अभी छठा फेज चल रहा है। बोलो, तो ये है बच्चा। तो बड़े पैमाने पर विलुप्त होने से तात्पर्य, what is this mass extinction होने से तात्पर्य है विलुप्त होने की डिग्री में पर्याप्त वृद्धि, यानी कि जो स्पीसीज है, हमारी प्रजातियाँ है, वो विलुप्त हो रही है। और जियोलॉजिकली कम से कम पृथ्वी अपनी प्रजातियों को जब एक बार के में तीन चौथाई यानी कि 75% स्पीसीज को खो दे, उसको हम मास एक्सटिंक्शन बोलते हैं। आपको पता है अभी भी हमारा सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन चल रहा है, बहुत सारी प्रजातियाँ विलुप्त हो रही है। ये ऐसा नहीं होता बच्चा, सुन लो, बहुत सारे बच्चे शायद कंफ्यूज हो गए होंगे, पता चला रात को सो रहे थे, सुबह उठे, समाचार पत्र में खबर आई, अरे मास एक्सटिंक्शन हो गया। ऐसे नहीं होगा ये। किसी भी मास एक्सटिंक्शन को होने में भी हजारों लाखों साल लगते हैं। तो अगर अभी जो हमारा दौर चल रहा है जिसमें आप और मैं जिंदा है, अभी भी हमारा एक मास एक्सटिंक्शन का दौर चल रहा है जिसको हम सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन, आप लगातार सुनते हो वो प्रजातियाँ विलुप्त हो गई, वो प्रजातियाँ विलुप्त हो गई, तो कुछ समय में, कुछ हजार सालों में या लाखों सालों में एक और एक्सटिंक्शन हो जाएगा।
ठीक है, इसको मास एक्सटिंक्शन बोलते हैं। तो अभी तक पाँच हो चुके हैं, पाँच हो चुके हैं और छठा चल रहा है। तो आपके मन में आएगा सर जी वो पाँच कौन कौन से, ये देख लो। पहला था ऑर्डोविसियन सिलूरियन एक्सटिंक्शन, आज से लगभग 44.5 करोड़ साल पहले। सेकंड लेट डेवोनियन एक्सटिंक्शन 38 करोड़ साल से 35 करोड़ साल पहले, नाम है ये उनके। Permian Triassic extinction, Triassic Jurassic extinction, Cretaceous Paleocene extinction, और जो अभी चल रहा है, आज वाला जो चल रहा है, इसका नाम है एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन, मानव जनित, यानी कि अब मानव जिम्मेदार है इसके लिए। इससे पहले के लिए बहुत सारे और फैक्टर जिम्मेदार रहे होंगे। आज जो एक्सटिंक्शन चल रहा है वो मानव जनित एक्सटिंक्शन है, मानव का ज्यादा रोल है, इसको हमने बोला है सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन। बोलो, क्या आपको मास एक्सटिंक्शन का कंसेप्ट समझ में आया? पिछले साल यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, मतलब 2022 में। कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए, क्या मास एक्सटिंक्शन समझ में आया आपको? जवाब देना बच्चा कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में जवाब देना। सतीश, सोनिया, बिट्टू, बोलो बच्चा, समझ में आ गया, दैट्स ग्रेट। आ जाओ आगे चले यहां से। तो ये देख लीजिए, पहले वाला जो एक्सटिंक्शन हुआ था 85% स्पीसीज समाप्त हो गई थी, सेकंड वाले में 75%, थर्ड वाला तो ऐसा था बच्चा 95% स्पीसीज समाप्त हो गई थी, क्योंकि मिनिमम 75% जाएगी। फोर्थ वाले में 80% और फिफ्थ वाले में 76%, इस तरह से चला है। अब ये छठा मानव, छठा वाला क्या है? ये छठा वाले को हमने बोला एंथ्रोपोसीन, और जिसका कारण है मानव। हमने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद या जब से मानव ने, अ, यहाँ पे अपनी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी या इकोनॉमिक एक्टिविटी करना शुरू किया, उसके बाद शुरू हुआ, तो इसको एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन कहा जाता है। सबसे गंभीर पर्यावरणीय समस्या है। प्रजातियों का नुकसान जो इस बार होगा वो स्थायी होगा। ह्यूमन क्यों जिम्मेदार है? कारण है मनुष्यों की बढ़ती हुई संख्या। पिछले 11,000 सालों में, सुनो बच्चा, पिछले 11,000 सालों में जब से मनुष्य ने कृषि कार्य विकसित किया तब से हम क्या हो गए बच्चा, 1 मिलियन से बढ़कर अब तो 8 बिलियन हो चुके हैं। टुडे वी आर 8 बिलियन। तो बाकी सारी स्पीसीज की तुलना में हम सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ रहे हैं, हम सबसे ज्यादा होशियार, हम सबसे ज्यादा लालची, तो हमसे सबसे ज्यादा खतरा है आज इस पृथ्वी पे बाकी सारी स्पीसीज को। This is anthropocene extinction.
ठीक है, देखो कितनी खत्म हो जाएँगे। तो ये टार्डिग्रेड्स है, कहानी आ गई समझ में। हम तो, हमने तो कहां से शुरू किया था बच्चा, हमने तो यहां से शुरू किया था, हमने शुरू किया था बैटिलिप्स कलामी। ये टार्डिग्रेड्स कैटेगरी के है। ये, ये पता है क्या किया बच्चा, ये इसमें भी बच गए, इसमें भी बच गए, इसमें भी बच गए, इसमें भी बच गए, शायद इसमें भी बच जाए। मतलब ये स्पीसीज जिसके बारे में मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जिसका नाम पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया है, वो इसमें भी बच गए, जिंदा थे, इसमें भी बच गए, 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 इसमें भी बच जाएँगे। इनका अडैप्टेशन जबरदस्त है। चलो तो देखते हैं इसको। तो, तो टार्डिग्रेड्स में क्रिप्टोबायोसिस में प्रवेश करने की उल्लेखनीय क्षमता होती है। बेसिकली एक टेक्निकल टर्म है कि ऐसा इनमें क्या है, तो इनमें क्रिप्टोबायोसिस में प्रवेश करने की क्षमता होती है, जो मृत्यु के समान एक प्रतिवर्ती चयापचय निलंबन, यानी कि मृत्यु को रिवर्स करने की क्षमता है इनके पास। मृत्यु जाओ वापस चले जाओ, वो वाली क्षमता। तापमान में उतार चढ़ाव हो जाए, कैसा भी दबाव आ जाए, रेडिएशन हो जाए, पृथ्वी पे जल समाप्त हो जाए, सूखा पड़ जाए, बाढ़ आ जाए, ये हर किसी चीज में जिंदा है। ये क्षमता है इनके पास। अभी इसलिए बोल रहे हैं कि इन टार्डिग्रेड्स के अंदर ये यूनिक जो क्षमता है, इसी के चलते हम इसको स्पेस में भी लेके जा सकते हैं। बहुत सारे रिसर्च और बहुत सारी स्टडीज की जा सकती है। तो अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए हमने इसको संभावित माना है। तो ये है टार्डिग्रेड्स। बोलो, चले आगे चलते हैं अभी। तो इस बैटिलेप्स कलामी की जो खोज है, अभी इसकी कहां खोज की गई है? तमिलनाडु के मंडपम में हुई है, जिसे भारतीय जल में पहचाने जाने वाला दूसरा समुद्री टार्डिग्रेड्स है। देखो इंडिया में दो टार्डिग्रेड्स खोजे जा चुके हैं। पहला टार्डिग्रेड्स ये कहता है, ये हमारे पूर्वी तट पे हमने ईस्टर्न कोस्ट पे इसको आइडेंटिफाई किया है, ईस्टर्न कोस्ट पे आइडेंटिफाई किया है। एक और हमने पहले आइडेंटिफाई किया था, वो था हमारे वेस्टर्न कोस्ट पे। जो ईस्टर्न कोस्ट पे ये आइडेंटिफाई किया गया है, इसी का नाम हमारे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे कलाम के नाम पे रखा गया है हमने। ठीक है, क्लियर है? यहां तक कोई डाउट हो तो बताओ। नेक्स्ट चलते हैं डुगोंग। और ये डुगोंग जिसको हिंदी में बोलते हैं समुद्री गाय, और ये डुगोंग एक बार के में यूपीएससी का इतना फेवरेट था बच्चा, यूपीएससी का इतने फेवरेट था, लगातार तीन साल क्वेश्चन पूछे, लगातार तीन साल।
डुगोंग से मन ही नहीं भरा यूपीएससी का। फिर यूपीएससी को लगा यार मैं कुछ ज्यादा फैनेटिक हो गया डुगोंग को लेके, अभी डुगोंग को हटाते हैं। लेकिन वापस से डुगोंग पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डुगोंग क्या है? एक समुद्री जीव है बच्चा, एक मैमल है, और इसकी विशेषताएं देखते हैं, क्यों ये चर्चा में रहा, इसके बारे में जानते हैं। तो तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में पाक बे, पाक की खाड़ी में, है ना, एक डुगोंग संरक्षण रिजर्व का उद्घाटन किया है। डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व कहां पे? पाक बे में इसको लॉन्च किया है। तो ये डुगोंग विशेष रूप से समुद्र में रहने वाले शाकाहारी स्तनधारी प्रजातियों की एकमात्र जीवित प्रजाति है। ये लो, कितनी अच्छी लाइन है। देखो, समुद्री जीवों में मैमल्स बहुत हो सकते हैं, लेकिन शाकाहारी मैमल्स है जो हर्बीवोर्स है, वो यही है, हर्बीवोर्स मैमल डुगोंग है। तो अभी, अभी इसकी हमने पाक जो बे है वहां पे हमने डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को एस्टेब्लिश किया है। तो बहुत सारे क्वेश्चन आ जाएंगे, ये डुगोंग क्या है, व्हाट इज पाक बे, जब पाक बे की बात करेंगे, पाक स्टेट की बात करेंगे, गल्फ ऑफ मन्नार की बात करेंगे। तो यहां पे देखिए, पहले मैं आपको दिखा देता हूं, दिस इज डुगोंग, समुद्री गाय बोला जाता है बच्चा इसको, समुद्री गाय है, मैमल है, शाकाहारी है, सबसे बड़ी बात शाकाहारी है। तो क्या है बच्चा, ये सी ग्रास पे, जो समुद्री घास है उस पे जीवित रहती है। 30 से 40 kilogram each dugong consume three to thirty to forty sea grass, एक दिन में 30 से 40 किलोग्राम घास खाती है। उसके बाद ये डुगोंग, ये क्या है, ये क्लो-, काफी क्लोज है किसके, एलिफेंट के और मैनाटिस के, और इनका जो लंबाई है लगभग 3 मीटर लंबी और 300 किलोग्राम तक इनका वजन होता है। 70 साल से ज्यादा ये जिएगी, ठीक है। और इनके जो बच्चे होते हैं लगभग 6 साल अपने मां के साथ ही रहते हैं। छोटे बच्चे होते हैं ना, मां के साथ साथ चलते हैं, उनकी जैसे हम गोदी में बिठा लेते हैं, 6 ईयर तक। 70 साल तक जिएगी, 300 किलो-, किलोग्राम के आसपास का वजन होता है, रोजाना 30 से 40 किलोग्राम घास खाती है। और ये एलिफेंट्स के और मैनाटिस के क्लोज है, काफी समुद्र में पाया जाने वाला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेगा, क्या डुगोंग इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पे मिलता है या वेस्टर्न कोस्ट पे भी मिलता है? ओके, तो चलिए आगे की शुरुआत करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट चले इसमें। तो ये समुद्री स्तनधारी 3 मीटर तक की लंबाई तक हो सकते हैं, वजन 300 किलोग्राम, 60 से 70 साल के बीच में जिएंगे। समुद्री घास इनका मुख्य भोजन है। और जब भी सांस लेना होता है तो ये वापस से समुद्र में जल से बाहर आ जाते हैं, सांस लेके फिर अंदर चले जाते हैं। इस तरह से इसका है ये। तो दुनिया भर में 30 से ज्यादा देशों में, देख लो कितनी अच्छी लाइन है, ये बोलेगा सिर्फ इंडियन ओशन में मिलता है या सिर्फ भारत में मिलती है ना, दुनिया भर के 30 प्लस कंट्रीज में मिलती है। मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, पाक खाड़ी, अंडमान और निकोबार। इसका मतलब क्या हुआ, ये इंडिया है। अगर यूपीएससी स्टेटमेंट पूछा, पूछता है तो इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पे और इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट, दोनों कोस्ट पे डुगोंग मिलता है, दोनों कोस्ट पे डुगोंग है। और ये देख लीजिए यहां पे मैंने क्या बोला, पाक बे में हमने पाक की खाड़ी में, ये जैसे ये इंडिया है, दिस इज श्रीलंका, और इसके बीच में बच्चा यहां पे इस साइड है गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी, और इस साइड है हमारी पाक बे, और यहीं पे है हमारा पाक स्ट्रेट। तो इस पाक बे में हमने डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को एस्टेब्लिश किया है। बोलो समझ में आया? जल्दी से बताइए, सेट है मामला? हाउ इज द जोश, है ना? Happy Valley Academy पे आपको कैसा लग रहा है? आप एक चीज बताओ बच्चा, दिल से बताना, दिल से बताना, Happy Valley Academy का जो ये नया फॉर्मेट है कैसा लगा आपको? टीम कैसी है, एनर्जी लेवल हमारा कैसा है, कंटेंट का लेवल तो आपको पता ही है, खैर हम, हम सभी के बारे में आनंद आ रहा है ना? मतलब Happy Valley Academy वास्तव में एक हैप्पी फीलिंग ही देगी जब तक भी आप इस प्लेटफॉर्म पे हो। उसके बाद तो सिलेक्ट होके जहां भी जाना है, इस प्लेटफॉर्म पे आया हर बच्चा हैप्पी हैप्पी फील करे, यही हमारा मोटो भी है। ताकतवर फील करे, मजबूत फील करे, जिंदगी में लड़ने का हौसला आए, एडुकेटेड हो, वो सारी चीज आपको होगी हमारे साथ। एकदम मस्त मजा आया बच्चों को, ठीक है। हाँ, ये मंडे से सैटरडे क्लास होगी, चार class Happy Valley Academy Rise पे होगी, और मंडे से सैटरडे चार क्लास, डेली चार class Happy Valley Academy Warriors पे होगी, ठीक है। पीडीएफ तो मिलेगा ही ना बच्चा, हर क्लास के बाद पीडीएफ मिलेगा आपको, पीडीएफ वाली तो कोई टेंशन है नहीं। हमारे दो telegram channel है, Happy Valley Academy, Happy Valley Academy Rise और Happy Valley Academy Warriors, दो चैनल है। और सारी टेंशन खत्म कर लो, Happy Valley Academy की ऐप डाउनलोड कर लो, ऐप डाउनलोड कर लो, आपको सारी पीडीएफ ऐप पे मिल जाएगी, टेंशन ही खत्म। प्ले स्टोर पे जाओ, Happy Valley Academy की ऐप डाउनलोड कर लो, आज की क्लास का पीडीएफ आपको ऐप पे मिल जाएगा, टेंशन ही खत्म कर देते हैं।
ठीक है, तो अब इसका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है? आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है, आईयूसीएन की रेड लिस्ट है, उसमें तो ये वल्नरेबल है बच्चा, संवेदनशील कैटेगरी है। हमारा wild life protection act 1972 schedule 1, CITES के अंदर अपेंडिक्स 1, देखो साइट के अंदर तो appendix 1, schedule 1 of wild life protection act और आईयूसीएन के अंदर वल्नरेबल स्टेटस है। अब, अब इसको खतरा क्या है? खतरा है ह्यूमन डेवलपमेंटल एक्टिविटी। इंसान समुद्र में पहुँच गया, वहाँ पे डेवलपमेंटल एक्टिविटी कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं, बहुत सारे मिनरल्स निकाल रहे हैं, तो वो सी ग्रास जिसको ये डेली 30 से 40 ग्राम, 40 किलोग्राम खाती है, वो उसकी खतरा हो गया है। तो डुगोंग के लिए प्राथमिक खतरा समुद्री घास के बिस्तरों का जो बेड है उनका नुकसान हो रहा है। हम वहाँ पे जाके डेवलपमेंटल एक्टिविटी कर रहे हैं, मछलियाँ पकड़ रहे हैं, ट्रॉलिंग की एक्टिविटी है, उससे इनको खतरा है डुगोंग को। और, और महत्वपूर्ण खतरा क्या है? मरीन पॉल्यूशन हो गया, ऑयल स्पिल हो गया, ये लो यहाँ पे क्या है, निवास स्थान का विनाश होना या मॉडिफाइड करना, प्रदूषण होना, अवैध रूप से मछली पकड़ना, जहाजों पर हमले, अस्थिर शिकार है, अवैध शिकार है, अनप्लान्ड टूरिज्म है, ये सारी चीजें, इससे खतरा है। तो हमने ये 500 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र में हमने इस डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व को हमने एस्टेब्लिश किया। हम इनके आवास को सुरक्षित करना चाहते हैं, मानवीय गतिविधियों से फ्री रखना चाहते हैं इनके क्षेत्र को, दैट्स वाई डुगोंग। तो डुगोंग हो गया, बैटिलिप्स कलामी हो गया, दो स्पीसीज हो गई। मैंने आज सुबह वाली क्लास में जो वॉरियर्स पे मैंने क्लास ली थी उसमें भी मैंने आपको बताया था बच्चा, पिछले साल तीन क्वेश्चन 2023 के अंदर तीन क्वेश्चन यूपीएससी ने स्पीसीज बेस्ड पूछे थे, और वो वही स्पीसीज थी जो करंट अफेयर में पिछले 12 से 18 महीने में चर्चा में थी, तो उसी का समाधान कर दिया। मैं पिछले 18 महीने में जितने भी हमारी फ्लोरा यानी कि वनस्पति जगत की प्रजातियाँ और पिछले 18 महीने में जितनी भी फोना यानी कि जंतु जगत की प्रजातियाँ जो भी समाचारों में चर्चा में रही है, वो सब मैं आपको आने वाले दिनों में कराने वाला हूँ इसी क्यूआर सीरीज के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट आ गया बच्चा पिंक बॉल वर्म है ये, pink ball worm, pink ball worm है बच्चा, ये पिंक बॉल वर्म है, पिंक बॉल वर्म। तो कपास को प्रभावित करने वाली सबसे विनाशकारी कीटों की प्रजातियों में से एक है। बॉल वर्म का नाम सुना होगा ना, कपास की फसल को नुकसान पहुंचाती है। तो पिंक बॉल वर्म है बच्चा, कपास को प्रभावित करने वाली सबसे विनाशकारी कीटों में से एक है और ग्लोबल लेवल पर कपास की फसलों को काफी ज्यादा ये इकोनॉमिक लॉस करता है। ऐसा है ये छोटा सा उसका जो लार्वा है बड़ा हो जाएगा तो ये अभी तो छोटा साइज है ना बच्चा इसका, इसका पूरा लाइफ साइकिल होगा। एक कीट है, बाद में कीट बनेगा, कीट बनेगा कपास की फसलों पे अटैक करेगा, उनको बर्बाद कर देगा।
ठीक है, पिंक बॉल वर्म है ये। तो ये भारत से शुरू होकर अब संयुक्त राज्य अमेरिका सहित दुनिया के लगभग आ, सभी कपास उगाने वाले क्षेत्रों में ये पिंक बॉल वर्म फैल चुका है। अब इसमें क्या करती है, जो मादा जो, जो फीमेल जो बॉल वर्म है वो कपास के बीज कोशों, फूलों और पत्तियों पर अपने अंडे दे देती है। बाद में वो पूरा विनाश का चक्र शुरू हो जाता है। मतलब कपास की जो पत्ती है उस पे इसने बॉल वर्म ने क्या किया, अपने अंडे देना शुरू किया, उसके बाद वो बड़े होना शुरू हो जाते हैं और उस फसल को नुकसान करना शुरू कर देते हैं। तो इसके लिए हमने क्या किया है, हमने इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट जो हमारा प्लान है, जब भी हम कीटों से लड़ने के लिए हमारी जो रणनीति है, तो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज उसके अंतर्गत हमने इस पिंक बॉल वर्म को कंट्रोल करने की स्थित नीति अपनाई है। तो संक्रमण को रोकने के लिए कपास की प्रतिरोधी किस्मों की खेती करना, तो ये पिंक बॉल वर्म से हमारी फसलें प्रभावित ना हो, तो हम ऐसी फसलें कपास की उगाए जो पिंक बॉल वर्म को रेजिस्ट करे, जिसपे ये आई ना पाए। सेकंड, संक्रमण का पता लगाने और ट्रैक करने के लिए तो निगरानी की एक व्यवस्था करना, जो वयस्क कीट है उसको पकड़ने के लिए जाल लगाना या उनकी फर्टिलिटी रेट को रिड्यूस करना, ये हमारी रणनीति है। नेक्स्ट क्या है, अंतिम उपाय के रूप में इनकी आबादी को नियंत्रित करने के लिए हम कीटनाशकों का इस्तेमाल करेंगे। तो ये मान के चलो बच्चा कैसे इसका ये लाइफ साइकिल देख लेते हैं, पूरा लाइफ साइकिल देख लेते हैं। सपोज करो एक कपास का पत्ता है, उस पर इसने अपने मादा पिंक बॉल वर्म ने अंडे दिए, तो चार से पांच दिन, उसके बाद दस से चौदह दिन के अंदर ये क्या बन जाएगा, लार्वा। लार्वा कैसा, इस फॉर्म में आ जाएगा जो मैंने आपको दिखाया। उसके बाद ये क्या करेगा, ये प्यूपा बन जाएगा, और उसके बाद में क्या बन गया, ये कीट बन गया। उसके बाद ये अटैक करना शुरू, कपास को नुकसान करना शुरू कर देता है। बोलो, पूरा लाइफ साइकिल समझ में आया आपको? तो यूपीएससी पूछ लेगा, कभी-कभी समाचारों में चर्चा में रहने वाला पिंक बॉल वर्म क्या है या कौन सी फसल को नुकसान पहुंचाता है। बेसिकली हमारी कॉटन का जो कपास की फसल है उसको नुकसान देता है ये। नेक्स्ट चले, अब नेक्स्ट चलते हैं बच्चा। फिर आया नो नोआ दिहिंग म्यूजिकल फ्रॉग। ये मेंढक देख लो बच्चा, ये मेंढक, ये आम मेंढक नहीं है, ये म्यूजिक बजाता है हिमेश रेशमिया के जैसे। अरे हिमेश रेशमिया तो कुछ भी नहीं है इसके सामने, ये जबरदस्त म्यूजिशियन है। अरे सर क्या बात कह रहे हो। तो क्या है ये नोहा दिहिंग म्यूजिक फ्रॉग? तो अरुणाचल प्रदेश जो हमारा स्टेट है नॉर्थ ईस्ट में, वैज्ञानिकों ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के नामदाफा में कमलांग जो लैंडस्केप है वहां पे संगीत मेंढक की एक नई प्रजाति की पहचान की, जो पहले से ही इस क्षेत्र की जैव विविधता जो काफी रिच है और भी ज्यादा इसको रिच करता है। तो क्या है ये, इसका नाम कैसे आया नोहा दिहिंग? दिहिंग तो सर जी हमने शायद रिवर पढ़ी है, कोई रिवर है ब्रह्मपुत्र के अंदर। तो चलो देखते हैं इसका नाम कहां से आया, ये म्यूजिक फ्रॉग है क्या। तो ये नई खोजी गई ये प्रजाति है, निदिराना जीनस से संबंधित है। अपने विशिष्ट जो इसका व्यवहार है और ये ध्वनि जो निकालती है उसके लिए ये फेमस है। तो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है नोआ दिहिंग, उसी के नदी के नाम पर पड़ा है, वहीं से आसपास से इसकी, इसके कुछ सैंपल्स मिले हैं। तो ये मेंढक लंबाई में 6 सेंटीमीटर तक बढ़ सकता है और इसमें गोल थूथन के साथ एक मजबूत शरीर होता है। तो ये देख लो, ये गोल है यहाँ पे और इस टाइप का ये है, म्यूजिक निकालता है। इनको तो डांस वांस करना होता होगा, बोलते होंगे चलो इकट्ठे हो गए, हम तो डेक बजाएंगे, म्यूजिक बजाएंगे, ये तो आपस में बोलते होंगे चल भाई थोड़ा गाना बजा, नाचने का मन कर रहा है, उस टाइप का है बच्चा ये। तो अब ये जो आवाज है, आपने बत्तख की आवाज देखी है, डक की आवाज, डक कैसे आवाज निकालती है बताओ? डक की आवाज कैसे होती है? क्वैक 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 क्वैक, ये आवाज होती है। तो जैसे बत्तख क्वैक क्वैक की आवाज निकालता है ना, उसी तरीके से ये भी है ना। तो मेंढक द्वारा उत्सर्जित 2 से 3 नोट है, विशिष्ट कॉल पैटर्न है ना, आश्चर्यजनक रूप से जैसे वाइल्ड हमारी डक है, क्वैक क्वैक की आवाज जो निकालता है उसी की ध्वनि में दिखता है। ओके, उस टाइप का है ये। बात आ गई क्या समझ में? चलो मैं नहीं कहूंगा आप क्वैक क्वैक की आवाज निकालो, लेकिन कई बार निकालनी होती है। बत्तख की आवाज भी तो आपने सुनी होगी, उसी के पैटर्न में 3 नोट निकालता है ये। नोहा दिहिंग म्यूजिक फ्रॉग है ये, अरुणाचल प्रदेश ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी दिहिंग उसके क्षेत्र में मिला है। ठीक है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, करे सर ने बिल्कुल। अब इसका लगेगा बच्चा ये सिग्निफिकेंस क्या है इस म्यूजिक फ्रॉग का इस क्षेत्र के लिए सिग्निफिकेंस क्या है? ये मेंढक पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। वहां पे जो पेस्ट है बहुत सारे कीटों को खा जाता है, तो पेस्ट नियंत्रण में और बहुत सारे बाकी जानवरों के लिए ये फूड का सोर्स है ना, पेस्ट कंट्रोल प्लस फूड सोर्स है बाकी सारी स्पीसीज के लिए। बहुत सारी स्पीसीज है वो इसको खाती है, खाती होगी बेचारा, ये क्वैक क्वैक करता रहता होगा, उनको लगता होगा ये तो बढ़िया आवाज निकाल रहा है, क्वैक क्वैक करता है, चलो भाई दिस इज। चले नेक्स्ट चले, फिर आया नाम दाफा फ्लाइंग स्क्वेरल। नाम दाफा फ्लाइंग स्क्वेरल है बच्चा, ये थोड़ा नाम थोड़ा वैसे हो गया है ना, फ्लाइंग स्क्वेरल है, इसको थोड़ा करेक्ट कर लेंगे, जब मैं आपको पीडीएफ दूँगा करेक्ट करके दूँगा। ये है बच्चा नाम दाफा फ्लाइंग स्क्वेरल। नाम दाफा मतलब अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के अंदर नाम दाफा में एक उड़ने वाली गिलहरी है। तो चार दशकों से अधिक समय तक अनुपस्थित रहने के बाद, पिछले चालीस साल से इसको देखा नहीं गया था, अचानक से अरुणाचल प्रदेश में फिर से खोजी गई है उड़ने वाली गिलहरी। गिलहरी मतलब फ्लाइंग गिलहरी, हाँ वही यूपीएससी ने जिसपे लास्ट साल क्वेश्चन पूछा था, वही एक फ्लाइंग स्क्वेरल है, उड़ने वाली गिलहरी है, ऐसे फैलती है तो बिल्कुल पंख जैसे लगता है। तो इसे एक मायावी प्रजाति बोला जाता है। मायावी, ये कौन सी माया दिखाती है? माया इसलिए बच्चा, मायावी, मायावी क्या होता है? जो दिखाई ना दे, जिसको आप देख ना पाओ, पकड़ ना पाओ, वो मायावी होता है। तो मायावी इसलिए बोला गया क्योंकि इसको खोजना और इसको पकड़ना काफी मुश्किल है, इसलिए हमने इसको एक एल्यूसिव स्पीसीज के रूप में आइडेंटिफाई किया। नाम दाफा फ्लाइंग स्क्वेरल। यूपीएससी ऑलरेडी इस पे क्वेश्चन पूछ चुका है, उड़ने वाली गिलहरियाँ कहां पाई जाती है? नॉर्थ ईस्ट। नाम दाफा उधर ही है, नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। तो इसका जो नाम है बिस्वामोयोप्टेरस बिस्वासी, एक रात्रिकालीन, देखो बच्चा जैसे यूपीएससी ने, सुन लो, टन टन टन, यूपीएससी ने जो आज ही मैंने वॉरियर्स पे क्वेश्चन कराया था, लॉयन टेल्ड मकाऊ, सिंह पुच्छ बंदर, मालाबार सीवेट, मालाबार सीवेट पूछा था, ठीक है। एक और, एक और प्रजाति थी, है ना, एक्स मान लो, और उससे पूछा था इनमें से, इन प्रजातियों में से कौन सी है ना नॉक्टोरियल स्पीसीज है, रात्रिचर प्रजाति इनमें से कौन सी है। ये क्वेश्चन था बच्चा इस बार, रात्रिचर प्रजाति कौन सी है? नहीं आया समझ में? याद आया ना? आज सुबह मैंने एक दोपहर वाली क्लास में, एक बजे वाली क्लास में दिखाया था। तो देखना क्या है लिखा है बच्चा, ये भी क्या है एक, ये ये एक रात्रिकालीन उड़ने वाली गिलहरी है। ये लो, this is also nocturnal flying squirrel. मैं हमेशा ही बोलता हूँ यूपीएससी ऐसा कुछ नहीं कर रहा, नया कुछ नहीं पूछ रहा, बस आप कितने अटेंटिव हो ये आपसे जानना चाहता है। हो सकता है तीसरी स्पीसीज के नाम पे वो फ्लाइंग स्क्वेरल को डाल देता, आपको लगता अच्छा एक तो उड़ती है, उड़ने वाली गिलहरी ऊपर से रात को उड़ेगी, अरे सर क्या बात कर रहे हो। आप सोचोगे नहीं इसको तो हटा दो, कौन सी गिलहरी रात को उड़ेगी? उड़ने वाले दिन में उड़ेंगे, रात को क्यों उड़ेंगे? मायावी है ना, मायावी, एल्यूसिव, रात को उड़ लेगी, दिन में दिखेगी ही नहीं आपको। आपको समझ नहीं आया होगा, रुको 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 रुको, है ना, एक बार रुको, आपका इलाज करता हूं मैं, है ना, आपका इलाज करता हूं, आपका इलाज करता हूं। ये लो क्वेश्चन देखो, आपको समझ नहीं आया होगा ना, ये लो, ये लो, पढ़ना ये क्वेश्चन नंबर 14, 2023 का ही पेपर है, 2023 का पेपर है। चार नाम दे दिए, सिंह, पुच्छ, मकाऊ, मालाबार सिवेट, सांबर हिरन, इनमें से रात को कौन सा चलता है? अब आप सोचोगे सर इतना पढ़ना पड़ेगा क्या हमें, रात को कौन सा चलता है? तो बेसिकली बच्चा वो Current Affairs में कहीं ना कहीं आया होगा, बस हमने उस तरीके से नहीं पढ़ा। यूपीएससी अब थोड़ा फैक्चुअल जा रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूं थोड़ा फैक्चुअल जा रहा है, थोड़ा सा ज्यादा अटेंटिव होना पड़ेगा। आई समझ में? चलो वापस से चलते हैं। इसके अस्तित्व के बारे में हाल ही में पुणे है ना खोज के प्रयासों तक 1981 में एकत्र किए गए एक नमूने से ही पता चल पाया था। उससे पहले हमें पता भी नहीं था इसके बारे में कि ऐसी कोई फ्लाइंग स्क्वायरल है भी या नहीं। अब नेक्स्ट, तो गिलहरी ये कैसी होती है? विशिष्ट सफेद चिन्ह के साथ ला, लाल रंग के इसके फर होते हैं, हल्के भूरे रंग का इसके ऊपर ये कैप भी पहनी रहती है। ओके, उसके अंगों के बीच में फिसलने वाली ऐसे फैलने वाली झिल्ली भी होती है। मुख्य रूप से कहां मिलती है? नामदाफा राष्ट्रीय उद्यान के भीतर, वहां के जंगलों में और खासकर नदियों के किनारे पाई जाती है ये। ये लो, ये है हमारी फ्लाइंग स्क्वायरल। तो अब आपको लगेगा इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है ना, क्रिटिकली एंडेंजर्ड इसका स्टेटस है। उसके बाद लॉगिंग है, कृषि विस्तार है, मानव बस्तियों का विस्तार है, वनों की कटाई है, उससे इसके अस्तित्व को खतरा हो रहा है। नामदाफा फ्लाइंग स्क्वायरल।
थ्रेट्स क्या है इसके लिए, अब इसको किस लिए इसको नुकसान पहुंचाया जाता है, ये उड़ने वाले फर है ना, तो इसके फर और मांस के लिए शिकारियों द्वारा इसको निशाना बनाया जाता है। तो इसके संरक्षण के लिए चुनौतियां वैसे ही इतनी शाही है, दिखती है नहीं। अब लोग बाग उनको लग रहा है बड़ा मायावी जीव है, इसको पकड़ लो, अब क्या करेंगे I don't know. तो इसके लिए हमें प्रभावी जो कंजर्वेशन एफर्ट्स करने की जरूरत है। This is all about Namdapha flying squirrel. मजा आया। नेक्स्ट चलते हैं, ये नेक्स्ट है सीजू, अमोलोप्स सीजू। तो बेसिकली ये मेघालय के अंदर जो गारो हिल्स है ना, वहां पे बहुत सारे गुफा क्षेत्र है, तो वहां के सुजू गुफा प्रणाली के भीतर इसको खोजा गया है। ये देख लो, मेंढक है। मेंढकों को बहुत खोजते हैं वैज्ञानिक। मेंढकों में कुछ स्पेशल रुचि है क्या, अपने को समझ नहीं आता। मेंढक की एक नई प्रजाति खोज ली। मेंढकों में बड़ा इंटरेस्ट रहता है वैज्ञानिकों का। चलो, तो सीजू गुफा, वहां पाई गई प्रजातियों को रखने वाली प्राकृतिक चूना पत्थर की गुफा है। नॉर्थ ईस्ट में भारत के मेघालय के दक्षिणी गारो हिल्स जिले में स्थित है। अगर हो सकता है इसी पे ही आ जाए। Where is Siju caves? Siju caves कहां पे है? Siju caves are located in Meghalaya. ये लोकेशन के लिए याद रखना बच्चा। तो यहां की जैव विविधता के बारे में प्रकाश डाला और यहाँ के वातावरण में ज्यादा खोज और संरक्षण करो और कुछ नया मिलेगा, ऐसा इससे हमें पता चल रहा है। तो सीजू केव्स और यहाँ पे मिलने वाला एक फ्रॉग। नेक्स्ट चले, फिर है बच्चा डांसिंग फ्रॉग, है ना। ये आपको पीडीएफ थोड़ा करेक्ट करके दे दूंगा, ये कुछ नाम थोड़ा नीचे आ गए है ना, कुछ नाम नीचे आ गए। ये डांसिंग फ्रॉग है बच्चा। एक वो म्यूजिक फ्रॉग था, नोआ दिहिंग, ये डांसिंग फ्रॉग है, ये डांस करके दिखाता है। तो यानी कि मेंढक वैज्ञानिकों के लिए काफी मतलब खोजबीन का विषय है। मतलब जितने भी हमारे वैज्ञानिक होते हैं जीव जंतुओं को खोजने वाले, उनका मेंढकों में बड़ा, देखो कितना डिफरेंट टाइप का दिखता है ये। तो ये पश्चिमी घाट में मिलता है बच्चा, ये वाला मिलता है पश्चिमी घाट में। तो मृग सालिडे फैमिली का हिस्सा है, ये टेक्निकल नेम याद रखने की जरूरत नहीं। वेस्टर्न घाट के मूल निवासी है बच्चा। अगर यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कि वो डांस करने वाली मक्खी है, वो डांसिंग बी है, तो वो डांसिंग फ्रॉग पे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। ज्यादा होशियार बनने की कोशिश मत करना, हमें ऐसे लगता है अरे नाचने वाली मक्खी पे क्या क्वेश्चन पूछेगा, नाचने वाला मेंढक किस काम का, गाने वाला मेंढक किस काम का, अभी तो कुछ ही, किसी भी काम का हो सकता है।
ठीक है, तो ये अपने अद्वितीय फुट फ्लैगिंग व्यवहार के लिए, मतलब ये, ये कुछ पैर वैर, जैसे आप खड़े हो, एक बार खड़े हो जाओ आप सभी लोग और अपने लेफ्ट पैर को या राइट पैर को कभी इस साइड करो या कभी उस साइड करो। लेफ्ट पैर आगे आगे, राइट पैर पीछे पीछे, आजा यारा कर डांस वे, ऐसा कुछ गाना है क्या? रब ने बना दी जोड़ी। ये वैसे ही अपने पैर को कभी इधर करता है कभी इधर करता है। दिस इज डांसिंग फ्रॉग। ठीक है, मजा है यार, वैसे कुछ भी कहो, मेरा भी मन कर रहा है इसको डांस करते हुए देखने का, और वो गाना गाने वाला, दोनों मेंढक देखने का मन है। Musical frog and dancing frog. चले, अनुष्का का और शाहरुख खान का गाना है वो, वो बंदा ही क्या है जो नाचे ना गाए। तो ये अब ये क्या करता है, अब इस ये भी देखो बड़ा चालाक है। जैसे रब ने बना दी जोड़ी, सुनो बच्चा, जैसे वो रब ने बना दी जोड़ी में अनुष्का के लिए डांस सीखता है, सेम ये भी इधर ही है। वो डांस इसलिए सीखता है ताकि अनुष्का शर्मा को वो इंप्रेस कर सके। इधर भी ये क्या करते हैं, ये अपने पार्टनर को ब्रीडिंग सीजन के अंदर रिझाने के लिए डांस करते हैं। देखो तो प्रजनन मौसम के दौरान है ना, आकर्षित करने के लिए है ना, पैर हिलाने वाला डांस करते हैं ये। और उधर नदी के किनारे चट्टान पे बैठ जाते हैं, म्यूजिक बजता रहता है और डांस डांस डांस। ठीक है, चलो। तो अक्सर अपने पैरों को फैलाते हुए और जलधाराओं के पास चट्टानों पर बैठे हुए अपने चमकीले रंग और जाल वाले पैरों को लहराते हुए इनको देखा जाता है। क्या शानदार नजारा है। कहां मिलते हैं? वेस्टर्न घाट में। वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट में मिलते हैं ये।
तो डांसिंग फ्रॉग समूह में एक दर्जन से अधिक चिन्हित प्रजाति। अब ऐसा नहीं कि अकेला ही डांस कर रहा है, ऐसा थोड़ा ही ना है कि शाहरुख खान ही डांस करेगा भाई अनुष्का को रिझाने के लिए, कोई माधुरी के लिए भी डांस कर सकता है, कर सकता है या नहीं, कोई आलिया के लिए भी डांस कर सकता है। तो बोल रहे भैया ये डांस करने वाला अकेला नहीं है, और भी बहुत सारे डांसिंग फ्रॉग्स है जिसमें से अलग-अलग का कंजर्वेशन स्टेटस अलग है। कहते हैं एक डांसिंग फ्रॉग हमें नीलगिरी में भी मिलता है, नीलगिरी डांसिंग फ्रॉग है, एक व्हाइट चीक्ड डांसिंग फ्रॉग है। तो डांस करने वाले बहुत सारे मेंढक है, समझ गए? हाँ, ज्यादा फिल्मी मेंढक है बच्चा। नेक्स्ट, इसको भी खतरा है लेकिन, है ना, अब ये हीरो बनने की कोशिश करेगा, इसको भी खतरा है। अब वही है, हमने एग्रीकल्चर एक्टिविटी को बढ़ा रहे हैं, कृषि क्षेत्र का विस्तार कर रहे हैं, हैबिटेट लॉस हो रहा है, और ये डांस करने में अच्छा लग रहा है तो इसका शिकार भी किया जा रहा है। अरे डांस करने वाला मेंढक है, पकड़ के लेके आओ जरा। कुछ लोग फूड के लिए भी खाते ही है। तो डांसिंग फ्रॉग आबादी के लिए खतरा में कृषि और वृक्षारोपण के उद्देश्य से जंगल की कटाई करना, प्राकृतिक आवास का नुकसान है, प्रतिस्पर्धा है, मतलब आपने नई प्रजातियां, कई बार कैसे बोला जाता है जैसे बच्चा इन्वेसिव एलियन स्पीसीज आपने इंट्रोड्यूस कर दी, अब इन्वेसिव एलियन स्पीसीज इंट्रोड्यूस कर दिया आपने किसी क्षेत्र में, समझो वेस्टर्न घाट के उन क्षेत्र में जहां पे ये डांसिंग फ्रॉग था, आप नई प्रजाति को लेके आ गए। अब पता चला शाहरुख खान अनुष्का शर्मा को रिझाने के लिए डांसिंग, डांस कर रहा था, आप उधर लेके आ गए माइकल जैक्सन। अब शाहरुख खान उस माइकल जैक्सन के सामने कहां टिकेगा, समझ गए? अब सनी देओल एक तरफ और दूसरी तरफ ऋतिक रोशन डांस करेंगे, फर्क तो आएगा ही। तो कहते हैं बाहर से कोई नई स्पीसीज लेके आ जाओगे, उस सर्वाइवल में, उस कंपटीशन में वो टिक नहीं पाएगा, तो ये समस्या हो जाएगी। शिकार का भी खतरा है, पारिस्थितिकी संतुलन बाधित हो जाता है, पर्यटन है, बहुत सारे और खतरे हैं। जलवायु परिवर्तन, वर्षा की स्थिति, जलवायु में उतार चढ़ाव का बदलाव इनकी जनसंख्या को प्रभावित करती है, इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है, और इन नृत्य करने वाले जो फ्रॉग है इनकी आबादी में कमी देखने को मिल रही है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें बचाना है तो कंजर्वेशन के एफर्ट्स हमें लगाने होंगे। This is dancing frog, musical frog, flying squirrel, dugong, tardigrades, ये सब के सब हो गए बच्चा।
नेक्स्ट चले, फिर है ये कैमेलिड्स। ये कैमेलिड्स क्या है? ये ऊँट जैसे दिखने वाले हैं, ये ऊँट ही है। देख लो बच्चा, ये कैमेलिड्स है, आपकी तरफ देख रहे हैं। हम 2024 के पीटी में आ सकते हैं, वी आर कैमेलिड्स। तो अभी यूएन ने संयुक्त राष्ट्र में दुनिया भर में ऊँट और ऊंटों की प्रजातियाँ है, है ना, अपने आजीविका और सतत विकास में इनके योगदान के लिए साल 2024 को कैमेलिड्स इंटरनेशनल ईयर के रूप में नॉमिनेट किया है। कैसे? आ जाओ। तो इन ऊंटों में अल्पाका, लामा, विकुना, गुआनाकोस, बैक्टीरियन ऊँट, ड्रोमेडरी ऊँट सहित जानवरों का एक विविध समूह है। मतलब जो कैमेलिड्स के अंदर ये सारी चीजें हैं, और ये कैमेलिड्स दुनिया में 90 से ज्यादा कंट्रीज में फैले हुए हैं। शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में विशेष प्रकार से, विशेष रूप से ये पाए जाते हैं। कैमेलिड्स में उल्लेखनीय अनुकूलन होता है बच्चा, ये कठोर से कठोर जलवायु को सहन कर सकते हैं, एक्सट्रीम कंडीशंस को, अत्यधिक ठंडा तापमान, अत्यधिक गर्म तापमान, सूखा की कंडीशन सब झेल लेते हैं। इतना सक्षम होते हैं, अत्यधिक तापमान, पानी की कमी, सबके प्रति रेजिलिएंट होते हैं। उसके साथ साथ इनका लोकल कल्चर के साथ या वहाँ के लोकल लोगों के साथ गहन संबंध भी होता है। उनको, उनके लाइवलीहुड में सस्टेनेबली उनकी लाइफ को चलने में इनका रोल है। तो अपने पारिस्थितिकी महत्व से परे इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस तो है। ऊँट कई समाजों में गहरा सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व रखते हैं। रीति रिवाजों में और इकोनॉमीज में इनका रोल है। जैसे राजस्थान में अगर हम बात कहें, हम जैसलमेर की बात करें, बाड़मेर की बात करें, बीकानेर की बात करें, ऊँट हमारी इकोनॉमी में या हमारी सोसाइटी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। तो ऊंटों के इस पूरे ग्रुप को जो कैमेलिड्स है, इनके इसी सिग्निफिकेंस के कारण साल 2024 को यूएन ने नॉमिनेट किया है। किसके लिए बच्चा? इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स। याद रहेगा? आप बताओ जल्दी से। ठीक है। तो जलवायु परिवर्तन से प्रभावित क्षेत्रों में कैमेलिड अपनी कठोरता और प्रतिकूल पर्यावरण प्रदेश परिस्थितियों का सामना करने की क्षमता के कारण टिकाऊ कृषि के लिए जरूरी है। उद्देश्य क्या है, हमने ऐसा क्यों किया? एक पर्टिकुलर स्पीसीज के बारे में हम वर्ल्ड कम्युनिटी को बताना चाहते हैं कि ये कितने सिग्निफिकेंट है, इनका संरक्षण हो, सस्टेनेबल मैनेजमेंट हो और इनके इस्तेमाल को बढ़ावा दिया जाए ताकि एक स्पीसीज इसका जो महत्व है वो मेंटेन रहे।
This is all about camelids. ठीक है बच्चा, तो आज वाले तो हमारी स्पीसीज हो गई, कल बाकी और जो स्पीसीज होगी हमारी फोना स्पीसीज, फ्लोरा स्पीसीज, चार पांच क्लासेस के अंदर मैं पिछले साल भर के अंदर जितने भी फ्लोरा एंड फोना रहे हैं सबको बता दूंगा। Happy Valley Academy की ऐप को डाउनलोड कीजिए बच्चा, प्ले स्टोर पे चले जाओ, पेड कोर्सेज यहीं मिलेगा। आज की क्लास का पीडीएफ भी इसी पे मिलेगा। जो पीडीएफ जो बच्चे मांगेंगे वो पीडीएफ मिलेगा Happy Valley Academy ऐप के ऊपर। उसका लिंक, अ, कमेंट सेक्शन में शायद पिन नहीं होगा, telegram channel पे मिल जाएगा। और दो हमारे telegram channel हैं, एक Happy Valley Academy Rise करके और Happy Valley Academy Warriors करके। एडमिशन के लिए इन दोनों में से किसी भी नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आज इतना ही, कल फिर नए धमाकेदार एक सेशन के साथ आप सभी लोगों से मिलता हूं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना बच्चा, अच्छे से पढ़ना। 2024 तकड़ी लड़ाई लड़ेंगे और Happy Valley Academy 2024 के prelims में आपको हैप्पी बनाने के लिए पूरा प्रयास करेगी। Bye bye, take care.